मिशन इंद्रधनुष 2.0 के तहत देश भर में व्यापक पैमाने पर टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है, जिसका पहला चरण 12 दिसंबर को संपन्न हो गया। आगामी जनवरी और मार्च माह में अभियान के दूसरे और तीसरे चरण का संचालन होगा। राज्य के खंडवा जिले में भी अभियान के तहत व्यापक पैमाने पर टीकाकरण किया गया। एक ग्राउंड रिपोर्ट देखिए। मिशन इंद्रधनुष 2.0 के तहत टीकाकरण से छूटे बच्चों के घर घर जाकर अभिभावकों को उनके टीकाकरण के लिए प्रेरित किया जा रहा है। इस दौरान जीरो से दो वर्ष तक के बच्चों की आयु के बच्चों तथा गर्भवती महिलाओं का टीकाकरण किया गया है। खंडवा जिले में मिशन इंद्रधनुष 2.0 के पहले चरण में जिले भर में नौ सौ उनचास बच्चों को टीकाकरण के लिए चिन्हित किया गया था, जिनमें से आठ सौ पिचासी बच्चों का टीकाकरण किया जा चुका है। वहीं 342 गर्भवती महिलाओं में से 388 महिलाओं का टीकाकरण किया गया है। माफ कीजिएगा, 328 महिलाओं का टीकाकरण किया जा चुका है। जिले के विभिन्न आंगनबाड़ी और स्वास्थ्य केंद्रों में इस अभियान के तहत टीकाकरण किया गया है। अभियान के संचालन को लेकर हितग्राहियों ने केंद्र सरकार की तारीफ की और कहा कि जो टीके बाजार में महंगे कीमतों पर मिलते हैं, वे सरकार द्वारा मुफ्त में लगाए जा रहे हैं।
इससे हमको बहुत फ़ायदा है सर। हम अगर प्राइवेट में लगाने जाएँ तो हमें तीन हज़ार रुपये लगते हैं। सरकारी में हमें आंगनबाड़ी में कुछ नहीं लगता इससे हमें बहुत फ़ायदा होता है। बच्चों को भी लगाया जाता है और गर्भवती महिलाओं को भी लगाया जाता है। पहले सर हॉस्पिटल में आके लगाना पड़ता था, अब आंगनबाड़ी द्वारा लगाया जाता है। प्राइवेट में लगा नहीं पा सकते हम लोग।
हम यहाँ पुनासा से आए हैं खंडवा। हमारे बच्चों को टीकाकरण आज लगा है। सरकार ने हमारे लिए जो किया है वो हमारे लिए बहुत अच्छा है। हमारे बच्चों को टीका लगा है।
मिशन इंद्रधनुष बहुत अच्छा टारगेट बहुत अच्छा चल रहा है। हमारे जो लक्षित बच्चे जो जन्म से दो वर्ष तक के बच्चे और गर्भवती महिला छूटी थी, उसमें पाँच नौ सौ उनपचास बच्चे छूटे थे, उसमें से आठ सौ पिचासी बच्चों का टीकाकरण हो गया है और तीन सौ बयालीस गर्भवती महिला, उसमें से तीन सौ अट्ठाईस गर्भवती महिलाओं का टीकाकरण हो चुका है और अभी बारह तारीख तक चलेगा, उसमें शत प्रतिशत लक्ष्य का हासिल कर लिया जाएगा।